10 जून 2021 गुरुवार अमावस्या को ज्योतिष की दृष्टि में वर्ष का पहला सूर्यग्रहण होने जा रहा है, जिसे कंकणाकृति सूर्यग्रहण कहा जा रहा है। इसके बाद वर्ष का दूसरा सूर्यग्रहण 4 दिसंबर 2021 को दिखाई देगा। पहला सूर्यग्रहण कंकणाकृति का सूर्यग्रहण होगा। यह सूर्यग्रहण उत्तरी अमेरिका के उत्तर पूर्वी भाग, उत्तरी एशिया और उत्तरी अटलांटिक महासागर में भी दिखाई देगा। भारतीय मानक समय अनुसार इन हिस्सों में ग्रहण का प्रारंभ एक बजकर फोर्टी थ्री मिनट पर दिन में होगा तथा इसका मोक्ष छः बजकर फोर्टी वन मिनट शाम को होगा। यह सूर्य ग्रहण भारत में न के बराबर दिखाई देगा, इसलिए इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा। शास्त्रों के अनुसार उपछाया ग्रहण या ना दिखाई देने वाले ग्रहण का सूतक काल मान्य नहीं होता है। सूर्य ग्रहण तीन प्रकार के होते हैं। पहला पूर्ण, दूसरा खंडग्रास, तीसरा वलयकार या कंकणाकृति। आइए जानते हैं सूर्य ग्रहण कैसे होता है। जब पृथ्वी पर चंद्रमा की छाया पड़ती है तब सूर्य ग्रहण होता है। मतलब सूर्य और धरती के बीच जब चंद्रमा आ जाता है तब सूर्य ग्रहण होता है। पूर्ण छाया खग्रास, आंशिक छाया खंडग्रास और जिसमें सूर्य के बीचों बीच छाया हो और आसपास में सूर्य नजर आए वह वलयकार ग्रहण होता है। ग्रहण के दौरान सूर्य में छोटे-छोटे धब्बे उभरते हैं जो कंकड़ के आकार के होते हैं, इसलिए भी इसे कंकणाकृति सूर्य ग्रहण कहा जाता है। सूर्य, चंद्र और धरती जब एक सीध में होते हैं, अर्थात चंद्र के ठीक राहु और केतु बिंदु पर ना होकर ऊंचे या नीचे होते हैं, तब खंड ग्रहण होता है। और जब चंद्रमा दूर होते हैं तब उसकी परछाई पृथ्वी पर नहीं पड़ती, तब बिंब छोटे दिखाई देते हैं। उसके बिंब को छोटे होने से सूर्य का मध्यम भाग ढक जाता है, जिससे चारों ओर कंकणाकार सूर्य प्रकाश दिखाई पड़ता है। आशा करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दीजिए।